हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे एंजल वन इस कंपनी के क्वार्टर टू रिजल्ट के बारे में, जो कंपनी ने आज काफ़ी शॉकिंग तरीके से प्रेजेंट किए हैं और उसी के साथ कंपनी शेयर होल्डर को धमाकेदार डिविडेंड का भी अनाउंसमेंट कर चुकी है। तो बहुत अच्छे आउटपुट शेयर होल्डर के लिए इस कंपनी के अंदर है और वैसे भी इस स्टॉक ने बढ़िया रिटर्न निवेशकों को कमा कर भी दिए हैं। तो एंजल वन इस कंपनी के यहाँ पर टारगेट वगैरह और स्टॉक के अंदर जो यहाँ पर हमें आने वाले समय में कितना अच्छा पोटेंशियल दिखाई दे सकता है, वो हमें दोस्तों एंजल वन इस कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट को एंड स्टैंडअलोन रिजल्ट को देखकर ही पता चलेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो ज़रूर दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करना, जिससे आपको यहाँ पर स्टॉक मार्केट के अपडेट और ऐसे इंटरेस्टिंग रिजल्ट्स आपको डेली बेसिस पर मिलते रहेंगे। तो चलिए पहले हम एंजल वन इस कंपनी के कंसोलिडेटेड रिजल्ट को अंडरस्टैंडिंग करते हैं। सभी फिगर्स दोस्तों यहाँ पर इन मिलियन में है और मैं आप सभी को कंपनी के इनकम की जानकारी पहले दे देता हूँ। जैसे कि सितंबर 2000 कंपनी 22 के अंदर कमा रही थी इनकम, वो था 7459 यहाँ पर मिलियन का, वो बढ़कर सितंबर 2023 में हो गया है 10,493 मिलियन का। यानी दोस्तों कंपनी का जो आप यहाँ पर इनकम देख पा रहे हो वो काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है एंड ये प्रेजेंट करता है कि कंपनी की सेल्स काफ़ी अच्छी है। इनकम क्या बताता है देखिए, उसके अंदर जो कंपनी के सोर्स है वो प्रेजेंट करता है इनकम। इसलिए कंपनी के जितने अच्छे सेल्स के नंबर रहते हैं उतना ही इनकम भी हमें दिखाई देता है। अभी जैसे कि मैं आपको क्वार्टरली बेसिस पर ही बताता हूँ, जून 2023 में कंपनी यहाँ पर कमा रही थी इनकम 8111 जो मिलियन में, वो सितंबर 2023 में कंपनी कमा रही है 10,493 मिलियन। यानी दोस्तों एंजल वन इस कंपनी के एक तो क्वार्टरली भी इनकम में इंप्रूवमेंट है एंड ईयरली बेसिस पर अल्सो। अभी बात होगी देखिए कंपनी के हम यहाँ पर net profit for the period के बारे में, जो कंपनी कितना अच्छा परफॉर्म कर रही है वो हमें देखना ज़रूरी है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एंजल वन इस कंपनी ने पिछले साल कमाया था 2135 मिलियन का नेट प्रॉफिट, वो बढ़कर 3045 मिलियन का हो चुका है। बोले तो कंपनी के अंदर प्रॉफिट की स्ट्रेंथ आप यहाँ से देख सकते हैं कितनी अच्छी है। एंड नेक्स्ट अगर यहाँ पर हम कंपनी के अंदर क्वार्टरली बेसिस पर डिस्कस करें तो यहाँ पर कंपनी जून 2023 में 2208 मिलियन का नेट प्रॉफिट जनरेट कर रही थी, वो बढ़कर 3045 हो चुका है। बोले तो कंपनी के रिजल्ट काफ़ी अच्छे हैं, आप यहाँ पर ऐसा कंसिडर कर सकते हो। अभी नेक्स्ट लेवल पर हम आगे बढ़कर एंजल वन इस कंपनी के दोस्तों जो यहाँ पर अर्निंग पर शेयर है उसकी जानकारी ले लेते हैं। कंपनी का अर्निंग पर शेयर पिछले साल कितना था तो 25.464 जो था वो बढ़कर 36.31 हो गया और क्वार्टरली बेसिस पर 26.38 से वो यहाँ पर दोस्तों बढ़कर 36 पॉइंट यहाँ पर 31 हो गया। ये जो रिजल्ट मैंने बताए वो कंसोलिडेटेड रिजल्ट थे। अभी यहाँ पर हम स्टैंडअलोन रिजल्ट भी देखेंगे। अभी बहुत से लोग ऐसे होंगे जिनको लगता होगा कि सर स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, जो मेजर कंपनी है जैसे कि एंजल वन, उनके खुद के रिजल्ट बोले तो स्टैंडअलोन रिजल्ट, और जो बाकी के कंपनीज या जॉइंट वेंचर सब्सिडीज जो इनके अंदर काम कर रहे हैं उन सभी को मिलाकर जो रिजल्ट प्रेजेंट होते हैं वो कंसोलिडेटेड रिजल्ट होते हैं। ये बात अंडरस्टैंडिंग कर कर चलना। अभी ये देखिए ये स्टैंडअलोन रिजल्ट है। अब इसके अंदर कंपनी का डायरेक्टली मैं आपको नेट प्रॉफिट बताता हूं जिससे आपका वक्त बच जाए। तो देख लीजिए दोस्तों, कंपनी के स्टैंडअलोन रिजल्ट में कंपनी नेट प्रॉफिट कितना कमा रही थी पिछले साल 2121 जो मिलियन का था वो बढ़कर 3053 हो गया है मिलियन में। यानी यहाँ पर भी कंपनी एंजल वन स्टैंडअलोन के अंदर भी बढ़िया नेट प्रॉफिट जनरेट करी है ईयरली बेसिस पर। एंड क्वार्टरली आल्सो आप देख सकते हैं 2190 जो यहाँ पर कंपनी के नेट प्रॉफिट के नंबर थे जून 2023 के, वो बढ़कर स्टैंडअलोन के अंदर ही दोस्तों 3053 होते हुए नजर आए मिलियन में। यानी जो एंजल वन कंपनी के रिजल्ट है, एक तो कंसोलिडेटेड रिजल्ट में कंपनी के नंबर काफ़ी अच्छे हैं, चाहे यहाँ पर इनकम की बात करें या दोस्तों हम नेट प्रॉफिट की या कंसोलिडेटेड रिजल्ट की बात करें, स्टैंडअलोन कंसोलिडेटेड दोनों में एंजल वन कंपनी अच्छा परफॉर्मेंस प्रेजेंट कर रही है। अभी आगे बढ़कर हम डिविडेंड के बारे में बात करते हैं। डिक्लेरेशन किया है देखिए सेकंड इंक्रीमेंट डिविडेंड का, और दोस्तों ये जो डिविडेंड का अमाउंट है वो है बारह रुपये सत्तर पैसे रुपये का, और इसकी जो रिकॉर्ड डेट है इससे रिलेटेड इन्होंने यहाँ पर जो कुछ अपडेट दी है उसके बारे में बताता हूँ। आप यहाँ पर पढ़ सकते हैं, फ्राइडे अक्टूबर 20 2023 Which is the record date fix for the purpose, ये आप अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। एंड जैसे कि कुछ निवेशक को लगता होगा कि हम 20 तारीख के बाद में बेच देंगे तो चलेगा क्या, तो वैसा नहीं, आपको 10 नवंबर 2023 तक आपके पास शेयर रहने चाहिए, तब जाकर आपको डिविडेंड मिलेगा। आप स्टॉक से रिलेटेड डिस्कस करते हैं। यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि एंजल वन इस कंपनी का जो शेयर है इक्कीस सौ सोलह रुपये पर ट्रेड कर रहा है और पिछले छः महीने में इसने 67 परसेंट का रिटर्न कमा कर दिया निवेशक को। बहुत अच्छी यहाँ पर ग्रोथ दिखाई है और लिस्टिंग के बाद में इस स्टॉक के अंदर हमें बहुत से अप्स एंड डाउन देखने को मिले। स्टॉक 1200 पैसे फिर गिरकर आ गया 1100 के करीब, फिर जाकर 2000 पहुंच गया और फिर 1200 पर आ गया। बहुत से अप्स एंड डाउन इस स्टॉक ने देखे हैं, बट कंपनी एक नया ब्रेकआउट बना चुकी है, यानी कि नया रिकॉर्ड बना चुकी है और ब्रेकआउट भी हम कह सकते हैं। दो हज़ार रुपये का लेवल इसने क्रॉस किया और उम्मीद अच्छी है दोस्तों कि 2500 के नज़दीक ये स्टॉक आपको जल्द देखने को मिलेगा। कंपनी में पोटेंशियल है, इसलिए मैं कहूँगा कि आप ऐसे कंपनी पर नज़र रखिए जिसके नंबर अच्छे आते हो। नंबर अच्छे, स्टॉक भी अच्छा ही परफॉर्म करेगा। Thank you.